हलो एवरिवन माई नेम इस नमन वेलकम बैक टो टेक प्लेस डाट कॉम तो भाई सैमसंग गैलेक्जी नोट 10 की लीग डिमेज और रेंडर इमेज जो है सामने निकल के बाहर आ चुकी हैं और यह जो इमेजेज है वो हमें फोन एरेना की तरफ से देखने को मिली उसके साथ सा स्विकेशन के बारे में भी हमें पता पड़ा है फोसके तरफ से इन सबके बारे में आपको बदाने वाला हूँ क्योंके बहुत सारे लोगों की यह जो है इसका जो प्राइज होता है वह THोड़ा ही होता है लेकिन आपको इस प्राइन में सब कुछ यह फोन भर-भर कर दे वाला है like August में इसकी releasing date होती है अब देखते हैं कि एक phone कब आएगा लेकिन इसकी जो league images है और render images है वो हमें पता पढ़ चुकी है तो मैं आप लोगों को बताना चाता हूँ तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों से बोलना चाता हूँ कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लिजे ताकि ऐसी वीडियो जो है मैं आप तक सबसे पहले लेकर आता रहा हूँ तो please subscribe करें नीचे एक subscribe को बटनों को उसको press करके तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस phone के back side की तो भाई जो back side आपको देखने को मिल रहा है ये जो image आप देख रहे है इसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि भाई glass का ही इसका body होने वाला है क्योंकि Samsung बहुत पहले से glass body को जो है adapt कर चुका है उसके साथ-साथ अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें आपको जो camera placement है वो center में ना होके side में देखने को मिल रहा है तो भाई Samsung Galaxy S10 जो था उसमें आपको center में मिल था लेकिन अब Samsung Galaxy Note 10 में आपको जो है camera placement side में देखने को मिल सकता है तो ये एक नए update होने वाला है उसके साथ से अगर आप और ध्यान से इस image को देखेंगे तो इसका जो camera है उसमें आपको triple camera नहीं देख रहा है बलकि चार camera का set आपको देखने को मिल रहा है तो ये एक major upgrade हो सकता है Samsung Note series में आपको rear में चार camera का support मिल सकता है जिसके कारए इसकी जो image quality है वो काफी ज़्यादा बहतर होने वाली लाइक अभी भी बहुत बढ़ी है camera है लेकिन अब चार camera के साथ इसकी image quality और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी तो ये जो है back side से इसका बहुत बढ़ी है सा लोग हमें देखने को मिल जाता है तो अब बात कर लेते हैं इसके front side की तो भाई front side में भी आपको बहुत बढ़ा सा change देखने को मिल जाएगा इसमें जो है आपको camera जो front camera है आपको center में देखने को मिलेगा लेकिन अभी जो Samsung Galaxy S10 series थी उसमें आपको right side में top right side में देखने को मिल जाएगा तो ये एक बहुत बड़ा update है और ये render इस तरीके से किया है क्योंकि Samsung की तरफ से जो है कुछ images leak हुई थी जिसमें उन्होंने central point का जो है बहुत ज़्यादा जिक्र किया था इसलिए ये image को render करके इस तरीके से बनाया गया है और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि phone RNA की तरफ से जो भी images leak images बताई जाती है वो almost सही होती है तो भाई ये ऐसा हो सकता है like 90 to 95% ऐसा हो सकता है कि इसका जो rear camera है वो आपको center में देखने को मिल सकता है तो ये थी Samsung Galaxy Note 10 की rear और front में कुछ leak image लेकिन ऐसा भी सोना जा रहा है कि अब जो है Samsung Galaxy Note जो series होगी Note 10 जो series होगी उसमें आपको gradient color का support देखने को मिल जाएगा लेकिन अभी जो images आई हैं वो black, white और महरून इस तरीकी कि आपको images जो है देखने को मिल जाएगी अगर मैं इसकी specification की बात करूँ तो सबसे major specification update इसमें आपको fast charging support का मिलने वाला है लाइक अभी तक S10 series में आपको 15 watt तक का fast charging support मिल रहा था लेकिन ऐसा सोना जा रहा है Fox की दरफ से ऐसा कहा गया है कि जो अब Samsung Galaxy Note 10 होगा उसमें आपको 50 watt तक का fast charging support मिलेगा आपको 10 minute के अंदर कम से कम 70 to 80% तक आपका charge कर देगा तो इतना fast charging जो है Samsung लेकर आने वाला है तो ये भाई बहुत बड़ा major upgrade होने वाला है अब अगर मैं इसके display के बारे मैं बात करूँ तो इसमें आपको 19 by 9 की screen जो है वो मिल सकती है देखने को उसके साथ इसमें आपको quad HD का support मिलेगा like ml or display मिलने वाला है लेकिन इसका जो refresh rate होने वाला है वो 90 hertz तक का होने वाला है जो आपने जो है अभी OnePlus 7 Pro में देखा था उस तरीके का कुछ जो है बहुत जादा high level का जो है frame rate के साथ अब नया जो Samsung Galaxy Note 10 जो होगा वो होने वाला है ये थी कुछ leak images और specification Samsung Galaxy S10 की तो ऐसी specification और leak जो है हमें बाद में और भी पता पढ़ती रहेंगी क्योंकि आज के time पे कोई भी phone secure नहीं है leaks वगरे जो है हमें पहली पता पढ़ जाती है like phone के release होने से पहले ही internet पर सब कुछ available हो जाता है तो उसके बारे में मैं आप लोगों को बताता रहूँगा तो उसके लिए आपको हमारे channel को subscribe करना होगा ताकि मैं ये सारी information आप तक पहुचाता रहूँ सबसे पहले तो हमारे channel को subscribe करिए और इस video को like करिए अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो तो guys thank you so much for watching this video मिलते हैं next video में ततक के लिए bye bye take care and peace